एक ओर जहां कोरुना महामारी और लॉकडाउन की वजह से मज़दूरों की स्तिती बरबादी के कगार पर पहुच गई है तो वहीं दूसरी ओर इसी कोरुना काल में एक मज़दूर ऐसा भी है जिसके किस्मत रात और रात चमक गई जहां देश दुनिया में हीरों की नगरी के लिए जाने जाने वाले मध्यप्रदेश के पन्ना जिले में आनंदी लाल कुश्वा की किस्मत चमक गई ये वही जगा है जहां ये कहा जाता है कि कब किसकी पिस्मत खुल जाए पता नहीं चलता आनंदिलाल कुश्वा के साथ भी यही हुआ पन्ना के धर्ती ने आनंदिलाल कुश्वा को एक मिनट में रंग से राजा बना दिया दरसल पन्ना जिले की एक खदान से आनंदिलाल कुश्वा नाम की एक मजदूर को बेश कीमती उज्वल क्वालिटी का हीरा मिला जिसके किस्मत लगभग 50 लागा के जा रही है अमूमन एक कैरेट हीरे का मुल्य पांच लाग होता है और ये जो हीरा मिला है उसका वजन करीब 10 कैरेट से जादा है जानकारी के मुताविक ये हीरा पन्ना जिला मुख्याले से 15 किलो मिटर दूर उथली हीरा हदान के खदाई के दौरान मिला हिमानदारी दिखाते हुए मजदूर ने तुरंत इसे कारेयले में जमा करवाया अब इस हीरे को आॉक्षन में रखा जाएगा जहां इसकी खुली बोली लगेगी जो सबसे ज़्यादा बोली होगी वो ही इस हीरे की असली कीमत मानी जाएगी उसके बाद इसे राशी से हीरे कारेयले टेक्स काटेगा और बाकी की बची राशी को मजदूर आनंदी लाल को दे दी जाएगी खुदाई के दौरान हीरे पाने वाले मजदूर आनंदी लाल कुशुहा ने बताया कि इससे पहले भी इसी ख़दान के खुदाई के दौरान उसे 70 सेंट का हीरा मिल चुका है और अब 10.70 केरेट का बेश किमती हीरा मिला है आपको बता दें ऐसा पहली बार नहीं है कि किसी मजदूर को खुदाई के दौरान हीरा मिला हूँ इससे पहले भी दो मजदूरों की किस्मत रातो रात चमक चुकी है